Good morning guys, good morning from Ahmedabad. Welcome back to my channel touring life. तो कैसे आप सब लोग? भारी अपन भी लाइफ भारी। सुबह उठना था साढ़े पाँच बजे और निकलना था छः बजे। साढ़े पाँच बजे तो मैं उठ गया था आराम से, पर फिर बोला पाँच दस मिनट सो लेता हूँ। वो पाँच दस मिनट जो सो गया वो सात बजे उठ गया। अभी बज रहे आठ, मतलब यहाँ से निकलते निकलते साढ़े आठ बज जाएंगे। यहाँ से ही मुझे निकलना है सीधा सीधा मुंबई की ओर। ये नारोल सर्कल है, यहीं पे ही सामने बिजनेस पॉइंट करके है, वहाँ पे ये होटल है लक्ष्मी विला सेकंड फ्लोर पे। मैं हर टाइम यहीं पे रुकता हूँ क्योंकि यहाँ से निकलने के लिए एकदम सही होता है। अब एक पाँच दस मिनट में पहले निकल जाता हूँ। सुबह इसलिए जल्दी निकलना था कि घर जल्दी पहुँच जाता ना यार, फिर चार पाँच बजे पहुँच जाता तो फिर आराम से होता। चलो भाई मिलते हैं बहुत जल्द। ये बैग का सेटअप करने के लिए ना दो जन तो लगते, अभी अब तक तो रोहन भाई थे, अभी आज के लिए हेल्प चाहिए था तो जीतू भाई ने हेल्प किया। जीतू भाई thank you. ये देखो इसका जो सीट है ना, और होंडा एक्टिवा सीट था उसमें ये बैग आराम से लग जाता था। अभी इसमें ये आगे आएगा तो ये टच करता है, बहुत दिक्कत होता है। ये बैग तो अभी ये राइट तक ही था, इसके बाद नहीं रहेगा। ये देखो लग गया। चलो जीतू भाई thank you, bye bye. अपना बगीरा घर जाएगा, आज घर जाएगा और पार्टनर से मिलेंगे अपन। गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया, ओम साई राम। यहाँ से अभी एकदम सीधा सीधा बस चलते जाना है, कहीं पे मुड़ना नहीं है, लेफ्ट आए राइट आए। चलो रे बाबा, घर के लिए आज निकल ही गए हम। नेपाल जाने के टाइम पे इंदौर वगैरह होके गया था मैं एम पी से, और अभी रिटर्न घर जाते टाइम जा रहा हूँ मैं राजस्थान गुजरात होके, तो रूट चेंज हो गया तो थोड़ा मज़ा आता है, आपको भी मज़ा आता होगा। वो सेम सेम रूट रहेगा ना, फिर थोड़ा पकने के लिए हो जाता है। सुबह के टाइम पे भी बहुत मच्छर है यार, मतलब दस ग्यारह बारह बजे के टाइम पे भी मच्छर घुस जाते और घुस जा रहा है और अंदर वाइजर की तरह से ऊ, ऊ, ऐसा घूमते रहता है। इसको आज़ाद करता हूँ यार, ये बाबा जा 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 बाबा जा, मतलब इसको आज़ाद करने के चक्कर में और चार पाँच ना घुस जाए। हाँ आराम से आराम से, आ जाएगा आ जाएगा आ जाएगा आ जाएगा। हाँ तो उठा ना हल्के से, रुक ना बाबा, पाँच रुपए का अक्कल नहीं है तो साइड में रख देते उधर रहेगा ना।
नहीं इधर कोई बात नहीं, इधर कोई इधर कोई नहीं है, कोई बात नहीं।
पानी है आपके पास? पानी पानी थोड़े उसके सिर पे डालो ना, वो डर गया एकदम डर गया।
तो ऊपर किसी ने चढ़ा दिया था।
हम्म थोड़ा सा सिर पे डालो ना उसके। हाँ उसको पीने के लिए भी दो थोड़ा।
લે લે.
आराम से। हाँ ठीक है,
પહેલા અડધો કલાક તો કેવું પડી રહ્યું ખબર છે કે પતી ગયું એવું.
आराम से आराम से, उठेगा उठेगा, वो होगा। अच्छा अरे एक नंबर।
મેં કહું આ પતી ગયેલું છે,
हाँ फिर है देख क्या बात है।
મોડું જ ઊભું થયું તો આ કેમનું મરી ગયેલું?
મેં તો અહીંયાથી સ્પીડમાં હતો ને, એકદમ મોઢું જોયું ને એટલે મેં ધીમે પાડી મૂકું, સાઈડ પર કરી દો, એટલે એની ઉપર પણ લઈ લેવાય.
અરે હું અડધો
मैं एक्चुअली देखा ना, मैं थोड़ा आगे निकल गया था यहाँ पे, फिर मैं यू टर्न मार के रिटर्न आया वही देखने के लिए।
अरे आधे घंटे से मैं यहाँ खड़ा था, मैंने देखा
हम्म हाँ हाँ
उसका मुंह पूरी तरह से ऐसे मेरे को गया, ये हिल ही नहीं रहा, मेरे को ये गया।
हम्म मैं जब यहाँ से आया ना, हाँ हाँ
फिर आप आप वापस आए ना, तब मैंने उसको खड़ा होते देखा।
मैं आ रहा था, मैं सिक्सटी सेवेंटी के स्पीड पे था, तो मैंने लंबे से देखा, मैं बोला अरे यार ये तो ऐसा बैठ क्यों गया, बीच में क्यों बैठा, इतना गाड़ी आ रही हो। तब जाने के टाइम पे देखा ना पीछे से, तो मैं समझ गया उसको पीछे कोई तो फटका लगा, पर वो देखो अभी उठ गया अच्छे से।
अरे आधे घंटे से मैं देखने को ये गया।
क्या बात है यार, बहुत सही है, बहुत सही है। Good boy baby, good boy, good boy, good boy, good boy. क्या बात है यार, क्या बात है, उठ गया, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। एक्चुअली ना डर गया, बहुत डर गया, पर क्या बात है यार, चल रहा है, चल रहा है, ये देख के बहुत खुशी हो रहा है मुझे। बहुत हिम्मत वाला है तू, देखो उठ भी गया, चलना चालू कर दिया उसने। अभी जो भाई मिले थे ना, वो कह रहे थे कि मैं पिछले आधे घंटे से यहीं पे रुका हूँ, वो सो गया था पूरा, आप आए फिर थोड़े टाइम में वो उठ गया। ये जो मासूम जानवर रहते हैं ना यार, इनको कुछ समझ में नहीं आता है, इन लोग ऐसे रोड क्रॉस कर देते हैं। बस भाइयों इतना ही कहूँगा, अगर आप कभी राइड कर रहे हो, रोड पे से गुजर रहे हो, और अगर ऐसे डॉग भी कोई गिरा हुआ देखा रहा हो और वो जिंदा रहेगा ना यार, प्लीज उसको बचाने की कोशिश पूरी करना। ऊपर वाला आपको देख रहा है, आपका भी अच्छा होगा कहीं ना कहीं। ये हम आ गए जी वडोदरा में, यहाँ से मुंबई है चार सौ तैंतीस किलोमीटर। अभी बगीरा को अपने पेट्रोल की ज़रूरत है, तो आगे जहाँ पर भी पेट्रोल पंप आएगा वहीं पर रुक के पहले इसका टंकी फुल कर देते। पीछे एक पेट्रोल पंप पे रुका था मैं, पर वहाँ पे फ़ोन पे वगैरह नहीं चल रहा है। और मेरे साथ ना अक्सर ऐसा होता है ना, कार्ड से पेमेंट है ना होता ही नहीं है, बहुत जगह पे ऐसा हुआ है। काश यार मैं सुबह छः बजे निकल चुका होता। अभी ये टाइम पे क्या होता है ना, ट्रक वगैरह बहुत सारे मिलते हैं। ये तो कुछ नहीं, अभी तो सूरत आना बाकी, अभी तो वडोदरा ही आया है। सूरत साइड में जैसे जाएंगे ना वहाँ पे तो ट्रक वगैरह ज़्यादा मिलते हैं, तो स्पीड पकड़ नहीं पाते। मैं बस चलाते जा रहा हूँ, चलाते जा रहा हूँ। अच्छा हो गया ध्यान गया मेरा यार कि पेट्रोल भरना है, मैं तो ऐसा ही जाता जाता हूँ, जब गाड़ी बंद पड़ता तब पता चलता अरे पेट्रोल नहीं भरा। बगीरा का टंकी फुल कर देते हैं अभी, अपना टंकी जो है वो हम करेंगे फुल सूरत में। <laughs> क्या लिखा है भाई यार, दम है तो पास कर वरना बर्दाश्त कर। पूरी तरह फंस गया हूँ रे, क्या बताऊँ क्या हाल है मेरा।
सोचा था सूरत में जाके ही लंच करूँगा, पर नहीं हो पाया बाबा, अभी उतनी ताकत मेरे में है नहीं। बगीरा अपना यहाँ पे अभी लंच में दाल फ्राई, दो रोटी और जीरा राइस ऑर्डर कर दिया है। अभी यहाँ पे मस्त खाता हूँ, आधा पौने घंटे का मस्त एक ब्रेक लेते हैं, थोड़ा ब्रेक तो मिलना चाहिए। सुबह से लेके अब तक मतलब साढ़े तीन घंटे में दो सौ बीस किलोमीटर का राइड अब तक हुआ है। रोटी आ गया, ये आ गया हमारा दाल फ्राई। अलग से मैंने कोई सब्जी वगैरह नहीं मंगाया, दाल फ्राई मंगाया, उसके साथ ही दो रोटी खाऊंगा और एक प्लेट जीरा राइस। लंच तो करके अपना हो गया, पर सुबह से लेके मैंने चाय पिया नहीं था, तो चाय पीना तो बनता है बॉस। आ गया चाय भी अपना। कोई कोई ट्रक वाले ना उनके बाजू से ऐसे जाएंगे ना तो अचानक में हॉर्न बजा देते ना, डरने के लिए हो जाता है यार। और इनको हॉर्न भी ऐसे रहते हैं अलग अलग तरीके के। ये आ गए अशोक भाई, जो है मुंबई से, यहाँ पे काम करते हैं, पर मुंबई में कभी मिलना होता नहीं है। हर टाइम मिलते हैं, मैं जब भी यहाँ से जाता हूँ या रिटर्न घर पे आता हूँ तब मिलना होता है। तीन सौ पचास किलोमीटर का राइड हुआ है अब तक। अभी यहाँ से मेरा घर जो है एम एच जीरो फोर वो है एक सौ छप्पन किलोमीटर। और ये गुजरात का बॉर्डर भी अभी आ रहा है पास में, और उसके बाद आएगा अपने महाराष्ट्र का बॉर्डर। सत्रह दिन के बाद महाराष्ट्र में अपना एंट्री हो गया है बॉस। ओहो, अभी यहाँ पे रुकते साइड में एक स्टोरी भी लगा देते इंस्टा के लिए। ये वाले राइड पे मैं ज़्यादा इंस्टा पे एक्टिव नहीं था, अभी नेक्स्ट राइड से होना पड़ेगा। बगीरा आ गए रे अपन महाराष्ट्र में, अपने स्टेट में। मच्छर भगाने वाली गाड़ी आ गई, धूर वाला आला, धूर वाला। कब से ये गाड़ी वाला इतना धुआं फेंक रहा है ना। थाने अठारह kilometre, M H zero four, मेरा घर यहाँ से बस अभी बीस मिनट पे। अभी टाइम हो रहा है फाइव फोर्टी। अभी घर पे जाके आपसे मिलता हूँ, क्योंकि यहाँ पे आगे आगे थोड़ा थोड़ा सा सिग्नल पे सिग्नल मिलते रहेंगे, तो आपको अभी कुछ दिखा नहीं सकता हूँ मैं। अपना बगीरा अभी आराम कर ले। और ये देखो भाई, ये अपना पार्टनर, पार्टनर आ रहा हूँ तुझसे मिलने। अभी पहला चलते जैक को मिलने यार। जैकी, अरे जैकी, अरे चल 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 घर ही चल, घर ही चल, ओ घर ही चल चल। सत्रह दिन के बाद मिल रहा हूँ इसको। हाँ जैकी, जैकी, जैकुड़ी, अरे गिरा दिया भाई ने। आज डेट है ट्वेंटी वन फेब, कल ट्वेंटी फेब को बेबी का नामकरण था। रात को आने के लिए थोड़ा सा लेट हो गया था, पर रात को आके भी आपके भाई ने वीडियो एडिट करके रख दिया था। अभी बस ब्लॉग का एंड कर रहा हूँ। क्या होता है ना, आप लोगों ने नेपाल सीरीज़ पर इतना अच्छा सपोर्ट दिया है ना, तो मोटिवेट कर दिया आपने मुझे, तो इसके लिए मैं अभी यही कोशिश करता हूँ कि सुबह अपना दस बजे का जो टाइम है ना, वो दस बजे वीडियो आ जाए और लगातार आ जाए हर दिन, तो आपको ही मज़ा आएगा वीडियो देखने के लिए। अभी देखो ये वाला ब्लॉग आ गया ना, मैं अभी क्या करने वाला हूँ, नेपाल सीरीज़ जो है ना वो पूरा देखने वाला हूँ, तो और मज़ा आएगा। सिक्सटीन एपिसोड है, आप लोग भी ट्राई करना। वैसे आप लोगों में से भी बहुत सारे भाई ऐसा करते हैं जो पूरा सीरीज़ बाद में भी देखते हैं, तो और मज़ा आता है। बस नेपाल सीरीज़ में आप लोगों ने जो सपोर्ट दिया है, प्यार दिया है, उसको ऐसे ही बनाए रखना। और अभी से मुझे इतनी डीम आ रहे ना कि नेक्स्ट राइड प्लान कौन सा है आपका, कहाँ पे जाने वाले हो। देखो सच बताओ तो राइड प्लान तो होगा, ज़रूर होगा, पर अब तक हुआ नहीं है, आने वाले टाइम में हो जाएगा। नेक्स्ट जो मेरा राइड है वो है मालवन राइड। ये राइड के बारे में मैंने वाई वाले जो कैंपिंग के वीडियो थे उसमें बताया था कि ये वाले राइड पे आप लोग भी मेरे साथ ज्वाइन हो सकते हो। रॉयल ट्रैवलर्स करके उनके साथ कोलैब कर रहा हूँ मैं, वो एक राइड ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, वो है Malvan ride. Per person four thousand five hundred rupees रहेगा। इसमें आपका खाने पीने से लेके रहने का सब कुछ हो जाएगा। बस पेट्रोल का जो भी खर्चा रहेगा वो आपका रहेगा। तो ट्वेंटी फर्स्ट को फेब को निकलना था ये राइड पे, पर क्या हो गया ना, ट्वेंटी फेब को बेबी का नामकरण भी था और उनको भी डेट का थोड़ा दिक्कत हो रहा था, इस वजह से हमने ट्वेंटी सिक्स फेब डन कर दिया है। ये राइड रहेगा twenty six Feb, twenty seven, twenty eight और फर्स्ट मार्च तक। ये फोर डेज़ का राइड है। बस जो भी भाई ये राइड पे आना चाहते हैं उनको एक ही बात बताऊंगा, सेफ्टी का ख्याल रखना है, अपने नी गार्ड एल्बो गार्ड रहना बहुत ज़रूरी है। मैं समझ सकता हूँ जैकेट सब तो नहीं ले सकते, अगर जिनके पास है तो सही रहेगा, पर नी गार्ड एल्बो गार्ड रहना बहुत ज़रूरी है। बुकिंग चालू है, आप बुकिंग कर सकते हो। ट्वेंटी सिक्स फेब के पहला आपको पेमेंट करना है और पेमेंट जो रहेगा वो आपको पूरा ही करना है, four thousand five hundred rupees. Nepal ride पे आप लोगों ने जो सपोर्ट किया है ना, वो देखते हुए मुझे अभी ऐसा लग रहा है ना कि नेक्स्ट राइड प्लान जो है वो वन मंथ का होना चाहिए। अब तक यार ऐसा देखने जाए ना तो मेरा जो राइड प्लान है वो सेवनटीन डेज ट्वेंटी डेज ऐसा होता है। अब ऐसा लग रहा है कि वन मंथ का भी होना चाहिए। अगर ये प्लान हो गया ना तो मुझे राइड करने के लिए मज़ा आएगा, आपको वीडियो देखने के लिए मज़ा आएगा। देखते जो भी होगा वो आपको पता चल ही जाएगा। और thank you guys फिर से एक बार नेपाल राइड पे फिफ्टी के सब्सक्राइबर करने के लिए। और दूसरा, जब आखिरी दिन था नेपाल राइड का, तब महाराष्ट्र बॉर्डर से क्रॉस किया, आगे इंस्टा चेक किया तो देखा टेन के सामने आ गया, तो टेन के फॉलोअर्स भी अपने इंस्टा पे हो गए। Thank you फिर से एक बार, ऐसा ही प्यार रखना। और ये पूरा नेपाल सीरीज़ आपको कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताना। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। Instagram पे अगर मुझे फॉलो नहीं किया है तो Instagram पे फॉलो करना। ये जो सामने आ रहा है मेरा इंस्टा आईडी है, Instagram पे आपको सब अपडेट पहले मिल जाएंगे, तो फॉलो ज़रूर करना। तो मिलते हैं भाइयों ऐसे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.